जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज की डेट में आपको बताने वाले iti electrician theory के कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। यदि आप आईटीआई 2nd year के छात्र हैं और electrician ट्रेड से एग्जाम देने जा रहे हैं तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि बार-बार रिपीट हो रहे हैं। इन क्वेश्चनों को आप एक बार जरूर देखकर जाइए। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, सभी लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन है जो कि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, जिसमें पूछा जा रहा है कि जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। जनरेटर का नाम आपने सुना होगा, इसमें क्या किया जाता है, जनरेटर में यदि यांत्रिक ऊर्जा दी जाती है तो वो किसमें बदलता है, वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। कहने का मतलब ये, मान लीजिए आपका क्या है, एक जनरेटर है, तो जनरेटर है साथियों, और यहाँ पर आपका विद्युत ऊर्जा यहाँ पर क्या हो रहा है, इससे यहाँ पर निकल रहा है, तो इसमें आप कुछ यहाँ पर प्रवाहित करेंगे तभी तो ये निकलेगा। इसमें जब आप यांत्रिक ऊर्जा देंगे तो ये क्या करेगा, विद्युत ऊर्जा में आपको परिवर्तित करके देगा। तो यहाँ पर आपका जो सही होता है ऑप्शन नंबर डी, जो कि मैकेनिकल, ऑप्शन नंबर डी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डीसी मशीन में वे कौन से दो बिंदु है जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं। ए ऑप्शन विपरीत ब्रश के बीच प्रतिरोध, बी ऑप्शन ब्रश और कम्यूटेटर राइजर के बीच प्रतिरोध, और सी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध, और डी ऑप्शन दिया गया ब्रश और आर्मेचर कंडक्टर के बीच प्रतिरोध। ये क्वेश्चन अब तक यहाँ पर 12 तारीख से लगातार ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इसको आप जरूर रिपीट कर लीजिएगा। यहाँ पर जो आपका सही होता है ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट आंसर हो जाता है, ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, मशीन में वे कौन से दो बिंदु है जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं, तो ब्रश और कम्यूटेटर के बीच का जो प्रतिरोध होता है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत ही कम क्यों है। आप सभी को मालूम है डीसी जनरेटर का जो आर्मेचर होता है वो प्रतिरोध वो कम होता है, लेकिन यहाँ पर जो कम होता है इसके पीछे का रीजन क्यों होता है, ये क्यों लगाकर यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है। तो आपका देखिए इसमें जो सबसे चीज यहाँ पर अच्छी चीज देखने को मिलती है, आप इसको आसानी से जान पाएंगे, जो इसमें आर्मेचर वोल्टेज होता है वो ड्रॉप होता है, मतलब कि उसमें गिरावट आती है। और यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है ऑप्शन नंबर बी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, B option, armature voltage drop को कम करें, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या है। फील्ड कॉइल का जो उद्देश्य होता है डीसी जनरेटर में वो क्या होता है? इसका उद्देश्य ये होता है कि कुंडली फ्लक्स का निर्माण करने के लिए ध्रुवों को चुंबकित करता है। ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो हमारा दिया गया सी ऑप्शन, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होता है अगर इसे लंबे समय तक बंद रखा जाए। देखिए डीसी जनरेटर को यहाँ पर कह रहा है कि यदि लंबे समय तक यहाँ पर हम बंद रखेंगे तो किस पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो मैंने आपको जब लाइव क्लास कराया था उस समय बताया था कि कोई भी आपके पास डीसी जनरेटर है और उसे आप लंबे समय तक बंद रखते हैं तो उसमें जो अवशिष्ट चुंबकत्व होता है वो समाप्त हो जाता है। कहने का मतलब है कि वो डीसी जनरेटर में जो अवशिष्ट चुंबकत्व होते हैं वो समाप्त हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया कि अपने अवशिष्ट चुंबकत्व खो देता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शॉर्ट और ओपन सर्किट के लिए आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ए ऑप्शन टोंग परीक्षक का, बी ऑप्शन आंतरिक ग्राउलर का, सी ऑप्शन बाहरी ग्राउलर का, डी ऑप्शन डिजिटल मल्टीमीटर का। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर डिजिटल मल्टीमीटर का। डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भारी भार के अचानक भारित करने के लिए किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? ए ऑप्शन शंट मोटर का, बी ऑप्शन श्रेणी मोटर का, सी ऑप्शन विभेदक यौगिक मोटर्स का और डी ऑप्शन दिया गया संचयी यौगिक मोटर्स का। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल correct answer cumulative compound motor का। डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है, आपके सामने यहाँ पर क्वेश्चन है जिसमें कहा जा रहा है कि किस प्रकार की आर्मेचर वाइंडिंग का चित्रण किया गया है। आप यहाँ पर देखिए, आप इस चित्र को ध्यान से देखिए, ये क्या है, एक आपकी वाइंडिंग है और ये वाइंडिंग कंफर्म कर दिया है कि ये आपकी आर्मेचर वाइंडिंग है और आर्मेचर वाइंडिंग में जो यहाँ पर जो चित्रण किया गया ये इसके अंतर्गत आती है। किस वाइंडिंग के अंतर्गत आती है इसमें आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर आप इसको आसानी से पकड़ सकते हैं। इसमें देखिए यहाँ पर आप देखिए कितने यहाँ पर पोल है, तो एक दो तीन और चार यहाँ पर देखने को मिलता है। और ये जो साथियों आता है किसके, प्रगतिशील लैप वाइंडिंग के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर सी दिया गया प्रोग्रेसिव लैप वाइंडिंग के नाम से इसे जाना जाता है। Option number C correct answer हो जाएगा, प्रगतिशील लैप वाइंडिंग। सी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि वार्निशिंग से पहले नए रिवाइंड आर्मेचर को गर्म क्यों करना चाहिए। देखिए, आपके पास किसी भी प्रकार की वाइंडिंग करने का यहाँ पर व्यवस्था है तो आप यहाँ पर देखे होंगे, या आप कोई भी आपके पास मान लीजिए सीलिंग फैन है या आपके घरेलू मोटर है, आप उसको आप क्या करते हैं, जब उसको जल जाता है तो उसको जब उस पर दोबारा वाइंडिंग कराने जाते हैं तो क्या करता है, जिस भी दुकानदार के पास जाएंगे जो electrician होगा वो उसको यहाँ पर वाइंडिंग करेगा, उसके बाद जो वार्निश करेगा, ठीक है, वार्निश जो पीला टाइप का होता है वो क्या करता है, और वार्निश करने के बाद उसे सुखाता है, चाहे वो घाम में सुखाए या उसके लिए यहाँ पर फैन का प्रयोग करें, किसी भी माध्यम से वो सुखाता है। तो वो इसलिए सुखाता है कि उसके अंदर जो नमी है वो समाप्त हो जाए। तो इसी को यहाँ पर पूछ रहा है कि वार्निशिंग से पहले नए रिवाइंड आर्मेचर को गर्म करने क्यों की करना चाहिए, तो इसमें से जो नमी होती है उसको बाहर निकालने के लिए ऐसा यहाँ पर किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर जो दिया गया ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन आपके सामने, इसमें पूछा जा रहा है कि कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति ज्ञात करने का सूत्र क्या है। तुल्यकालिक गति ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है। मैं आपको इस पर कई सवाल भी बताया हूँ। 120 एफ अपान पी होता है। और एक बात ध्यान रखिएगा, जब आपसे सवाल पूछा जाए और एफ का मान न दिया हो, एफ का मतलब यहाँ पर क्या है, फ्रीक्वेंसी, और जब फ्रीक्वेंसी का मान न दिया हो तो आप अपने मन से 50 यहाँ पर रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो इंडियन का रूल है उसके अंतर्गत जो भारत की फ्रीक्वेंसी है वो 50 यहाँ पर मानी गई है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही होता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि वाइंडिंग मशीन के भाग एक्स को चिन्हित करें। यहाँ पर जो एक्स का यहाँ पर इंडिकेट किया जा रहा है, इसको यहाँ पर पूछ रहा है कि इसे क्या बोला जाता है, इसको चीज को क्या बोला जाता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, आप निमी का जब यहाँ पर उठा के देखेंगे पीडीएफ तो भी आपको इसका आंसर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो आया आपका साथियों, इसको खराद और धूरा के नाम से जाना जाता है, खराद का धूरा। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब इसका यहाँ पर चैप्टर पर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसके बारे में। अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कॉइल की औसत परिधि की गणना करने का सूत्र क्या है। यहाँ पर दिए गए एल एम बराबर यहाँ पर L out into L in और यहाँ पर पॉइंट टू कम और यहाँ पर अदर अदर ऑप्शन दिया गया। ये क्वेश्चन अब तक यहाँ पर दो बार पूछा गया, ज्यादातर ये क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है। यहाँ पर आपका जो सही होता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग यहाँ पर मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि रिवाइंडिंग प्रक्रिया में वार्निशिंग से पहले मोटर के लिए प्री हीटिंग क्यों आवश्यक है? अब देखिए ऊपर यहाँ पर सुखाने की बात की गई थी, जो कि मैंने अगला क्वेश्चन आपको बताया था रिवाइंडिंग प्रक्रिया में जो वार्निशिंग की जाती है उसमें। अब इसमें यहाँ पर पूछ रहा है कि वार्निशिंग से पहले मोटर के लिए प्री हीटिंग क्यों आवश्यक है। देखिए एक ही तरह का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर पूछने का जो तरीका है वो अलग अलग है। तो वो इसमें भी आपका सही हो जाएगा कि वाइंडिंग परतों के बीच की जो नमी होती है उसको बाहर निकालने के लिए इसको क्या किया जाता है, हीटिंग दी जाती है इसमें। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एसी मोटरों में लंबी कॉर्ड वाइंडिंग न करने का क्या कारण है? ए ऑप्शन कम दक्षता, बी ऑप्शन कम शुरुआती बलागुण, सी ऑप्शन अधिक वाइंडिंग तार की आवश्यकता और डी ऑप्शन बढ़ी हुई ऊष्मा के नुकसान को नियंत्रित करे। तो साथियों यहाँ पर आपका सही होता है ऑप्शन नंबर सी, अधिक वाइंडिंग तार की आवश्यकता। सी ऑप्शन आपका क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यदि एक कला चलाने के दौरान विफल हो जाता है तो त्रिकला प्रेरण मोटर की क्या, आ, का यहाँ पर क्या होता है। कहने का मतलब यह है कि यदि एक सिंगल फेज यहाँ पर चलाने के दौरान यदि कोई भी आपका यहाँ पर जो मशीन है वो विफल हो जाता है तो थ्री कला प्रेरण मोटर का क्या होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको सोचने का मजबूर कर देगा, आखिर ये पूछ क्या रहा है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो मोटर धीरे चलती है, आखिरकार जल जाती है। कहने का मतलब है कि जो मोटर सिंगल जो सिंगल फेज के दौरान नहीं चल रही, चलने में विफल है, नहीं चले, तो उसको आप थ्री फेज पे चलाएंगे तो इस पे प्रभाव यही पड़ेगा कि मोटर तो चलेगी लेकिन बहुत ही यहाँ पर स्लो चलेगी और लास्ट में आपको देखने को ये मिलेगा कि मोटर जल गई है। Option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सार्वभौमिक मोटर का अनुप्रयोग कौन सा है। ए ऑप्शन जेट पंप, भोजन मिक्सर या टेलीप्रिंटर या यहाँ पर कंप्रेसर दिया गया है। तो इसमें आपका सही होता है बी ऑप्शन, बिल्कुल करेक्ट आंसर भोजन मिक्सर में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें पूछा जा रहा है कि घरेलू पानी पंपों के लिए कौन सी मोटर पसंद की जाती है। तो घरेलू पानी के लिए यहाँ पर हम प्रतिकर्षण मोटर, जिसको रिपल्सन मोटर के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि टेबल पंखे में किस मोटर का उपयोग किया जाता है। टेबल पंखे में साथियों आपका अस्थायी संधारित्र मोटर होता है। कौन सा मोटर? परमानेंट कैपेसिटर मोटर होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें पूछा जा रहा है कि अल्टरनेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा खोजने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है। अल्टरनेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा, ईएमएफ का मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसकी दिशा यहाँ पर ज्ञात करने के लिए आप कौन से नियम का यहाँ पर उपयोग करते हैं। तो इसमें जो आपका होता है साथियों फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। डी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फोर पोल वाले रेटेड वोल्टेज पर 50 हर्ट्ज की आपूर्ति आवृत्ति के साथ जुड़े हैं तो अल्टरनेटर की गति क्या है। ऊपर मैंने आपको जो सूत्र बताया 120 एफ अपान पी, इससे आप लगाइए। देखिए पोल का मान यहाँ पर कितना दिया गया, चार दिया गया, जो कि पी की जगह आप चार लिखेंगे, ठीक है। फ्रीक्वेंसी का मान यहाँ पर पचास हर्ट्ज दिया गया, तो यहाँ पर हम 120 गुणे क्या कर देंगे, 50 कर देंगे। अब यहाँ पर सॉल्व कर दीजिए, जितना इसका आंसर आएगा वही आपका इसमें मैच करेगा और वही आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इसका आएगा 1500, आप करके देख लीजिएगा, यदि गलत होता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि दृष्टिकारी डायोड में एलईडी को कन्वर्टर्स के रूप में क्यों टाला जाता है, टालने का यहाँ पर कारण क्या है। तो इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इसमें जो पावर होती है वो बहुत ही कम होती है, मतलब कि ये बहुत ही लो पावर डिवाइस होती है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है, बहुत ही कम शक्ति वाली युक्ति होती है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि कैसे तुल्यकालिक मोटर पावर फैक्टर सुधारक के रूप में कार्य करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसमें फील्ड उत्तेजना में बदलाव करके ये करता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है साथियों आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो पर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। आपके एग्जाम से संबंधित आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती रहती है।